नमस्कार, मैं हूँ रेणुका। तो आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज के वीडियो में मैं आपके लिए और एक बिल्कुल ऑयल फ्री और बहुत ही टेस्टी सी नाश्ते वाली रेसिपी लेके आई हूँ, जो आपने कभी बनाई होगी ना कभी खाई होगी। तो देर किस बात की, चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो ये tasty nashta बनाने के लिए सबसे पहले अभी हमें इसका डो बनाना है। तो उसके लिए मैंने एक बाउल लिया है। तो सबसे पहले हमें इसमें एक कप गेहूँ का आटा डालना है। तो आप यहाँ गेहूँ आटे की जगह मैदे का भी इस्तेमाल कर सकते हो। फिर हमें इसमें दो चम्मच बारीक सूजी डालनी है। फिर हमें इसमें दो चम्मच तेल डालना है। तो मैंने यहाँ ठंडा ही तेल लिया है। फिर हमें इसमें स्वाद अनुसार नमक डालना है। फिर हमें इस आटे में पानी डालना है और इस आटे को गूंद लेना है और इसे हमें 10 मिनट के लिए ऐसे ही भिगने के लिए रख देना है। तो तब तक हम इस रेसिपी के लिए स्टफिंग बनाते हैं। तो उसके लिए मैंने एक बाउल लिया है। तो सबसे पहले हमें इसमें एक स्मैश किया हुआ आलू लेना है। फिर हमें इसमें एक बारीक कट किया हुआ प्याज डालना है। फिर उसके बाद हमें इसमें आधा कप बारीक कट की हुई हरी धनिया डालनी है। फिर उसके बाद हमें इसमें स्वाद अनुसार नमक डालना है। फिर हमें इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालनी है। फिर उसके बाद हमें इसमें आधा चम्मच धनिया पाउडर डालना है। फिर हमें इसमें एक चम्मच जीरा डालना है। फिर उसके बाद हमें इसमें स्वाद अनुसार लाल मिर्च पाउडर डालनी है। तो आप यहाँ लाल मिर्च पाउडर की जगह बारीक कट की हुई हरी मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हो। फिर अभी हमें इन सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से मिक्स करना है और इस रेसिपी के लिए अभी हमें ये स्टफिंग बना लेनी है। तो अभी ये सारे इंग्रेडिएंट्स अच्छी तरह से मिक्स हो चुके हैं और ये स्टफिंग बन के तैयार हो चुकी है। फिर हमें गूंदे हुए आटे के गोले बनाने हैं और उन्हें हमें आटा या तेल लगाना है और उन्हें हमें बेलना है। तो जैसे हम पूरी को बेलते हैं तो उसी साइज़ में हमें इसे बेलना है। तो यहाँ मैंने गोले को पूरी तरह से बेल लिया है। फिर उसके बाद अभी हमें इसके बीच में स्टफिंग भरनी है। तो बराबर से अभी हमें इसके बीच में चम्मच से स्टफिंग भरनी है। फिर उसके बाद अभी हमें इसे फोल्ड करना है। तो जैसे हम मोदक बनाते हैं तो उसी तरह ही हमें इसे फोल्ड करना है।
फिर अभी हमें इसे फोल्ड करने के बाद थोड़ा सा हाथ पे इसे चपटा बनाना है। तो इसी तरह ही हमें सारे पीसेस बना लेने हैं। तो यहाँ मैंने इसके पीसेस बना लिए हैं। फिर उसके बाद अभी हमें इन्हें स्टीम करना है। तो उसके लिए मैंने गैस पे बर्तन रख दिया है। तो अभी हमें इन्हें पाँच मिनट तक के लिए स्टीम करना है। तो अभी आप पाँच मिनट हो चुके हैं और ये सारे पीसेस अभी अच्छी तरह से स्टीम हो चुके हैं, अंदर तक अच्छी तरह से पक चुके हैं। तो अभी यहाँ ये नाश्ता बनके तैयार हो चुका है। तो आप ऐसे भी इसे सर्व कर सकते हो, मगर मैं अभी इस रेसिपी को तड़का लगाने वाली हूँ। तो उसके लिए मैंने गैस पे एक बर्तन रख दिया है। तो सबसे पहले हमें इसमें एक चम्मच तेल डालना है। फिर हमें इसमें आधा चम्मच जीरा डालना है। फिर हमें इसमें आधा चम्मच राई डालनी है और इन दोनों को हमें फ्राई कर लेना है। फिर ये दोनों फ्राई होने के बाद अभी हमें इसमें इस स्टीम के हुए सारे पीसेस रख देने हैं और इन्हें हमें अच्छी तरह से इसमें फ्राई कर लेना है। तो आप इस रेसिपी को बिना फ्राई किए भी ऐसे ही सर्व कर सकते हो, वैसे भी टेस्टी लगेगी। तो अभी हमें इन्हें दोनों तरफ से अच्छी तरह से ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है। तो अभी ये सारे पीसेस अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हैं और ये खाने के लिए बन के तैयार हो चुके हैं। तो आप इन पीसेस को गर्मा-गर्म ग्रीन चटनी के साथ नहीं तो सिर्फ ऐसे ही चाय या कॉफ़ी के साथ नाश्ते में बना के सर्व कर सकते हो। तो आज के वीडियो में इतना ही। तो फिर से मिलते हैं और एक नए वीडियो में और एक नई tasty recipe के साथ। तो thanks friends watching my video.